हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि किस टाइप से जो एक water tank होता है उसको हम लोग डिज़ाइन करते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो water tank है इसको मैं आपको एक क्वेश्चन की मदद से एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आपको जब कभी ऐसा क्वेश्चन अगर एग्जाम में दिया जाता है या फिर आपको कभी as an engineer tank design करना है तो आपको कौन-कौन से स्टेप्स वहाँ पर फॉलो करनी होती है, वो सारी बात मैं आपको करने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक cylindrical tank को डिजाइन करना। देन इसके बाद आने वाली वीडियोस के अंदर हम लोग रेक्टेंगुलर प्रेस्ड steeltank को भी डिजाइन करेंगे। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पर आपको सारी वीडियोस मिलती रहेगी। बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन, जिसके अंदर हम बात करेंगे कि एक elevated cylindrical tank हमको डिजाइन करना है जिसकी कैपेसिटी मेरे को दे दी इन्होंने कितनी, 250 किलो लीटर, ठीक है। साथ में बोला गया है कि जो टैंक है उसका एक कॉनिकल रूफ है और सस्पेंडेड बॉटम है वहां पर, ठीक है। मतलब कि अभी मैं आपको बताता हूं कि जो आपका टैंक है वो कुछ इस टाइप का होगा। ये कॉनिकल हमारा टॉप हो गया, ये cylindrical शेल हो गया और जो बॉटम है इसका हेमिस्फेरिकल है, ठीक है। तो इस टाइप के टैंक हमको डिजाइन करना है, ठीक है। साथ में बोला गया दोस्तों आपको कि design the tank for the thickness of plate. जो ये जो जिस मटेरियल से ये हमारा टैंक बना है इसमें जो प्लेट्स यूज की गई है उन प्लेट्स के थिकनेस आपको कैलकुलेट करनी पड़ेगी, ठीक है। साथ में बोला गया है कि जो, अ, ये वाला शेल जो हो गया डेट इज cylindrical शेल और ये आपका है क्या बॉटम शेल, इन दोनों में जिस भी प्लेट की थिकनेस लगी उसको आप कैलकुलेट कीजिए। साथ में बोला गया है कि कनेक्शन भी आपको डिजाइन करना है, मतलब कि यहाँ पर ये जो, अ, सिलेंड्रिकल है और जो हेमिस्फेरिकल दोनों जो हमारे जिस कनेक्शन के थ्रू ज्वाइंट है आपस में एक दूसरे से, ये जिस कनेक्शन के थ्रू जॉइंटेड है उन जॉइंट को भी आपको डिजाइन करना है या उन कनेक्शन को भी डिजाइन करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी कि क्वेश्चन क्या बोला है। क्वेश्चन बोला है कि आपको एक cylindrical tank डिजाइन करना है जिसका एक कॉनिकल रूफ है और हेमिस्फेरिकल बॉटम है, ठीक है। उसकी कैपेसिटी वगैरह दी दी है। दोस्तों क्वेश्चन को मैं आगे बढ़ूं इससे पहले एक बार मैं आपको सारी स्टेप्स बता देता हूं कि वह कौन सारी स्टेप्स है जो कि हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे। तो दोस्तों पहले स्टेप्स मैं आपको बता देता हूं, देन फिर हम लोग कैलकुलेशन की तरफ मूव करेंगे। तो सबसे पहली स्टेप है दोस्तों, आपको क्या करना है कि आपको साइज डिटरमाइन करनी है टैंक की, कि किस साइज का टैंक आपको डिजाइन करना है, क्योंकि क्वेश्चन में आपको कैपेसिटी दी रहती है, ठीक है। इस कैपेसिटी की मदद से आपको साइज डिटरमाइन कर लेना है, मतलब कि लेंथ डिटरमाइन कर लेना है, उसका डायमीटर डिटरमाइन करना है या फिर हाइट डिटरमाइन करना है। तो आपको डायमीटर और हाइट को डिटरमाइन कर लेना है with the help of capacity, जो कैपेसिटी हमको क्वेश्चन में दी गई है। कैसे करेंगे वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। सेकेंड स्टेप में दोस्तों आपको क्या करना है, determination of thickness of plate. जो जिस प्लेट की मदद से हमारा टैंक बनने वाला है उसकी थिकनेस आप डिटरमाइन कर ले। जैसे कि मैं आपको बताया कि जो तीन, अ, टैंक है वो तीन पोर्शन से मिलकर बना है।
एक मेरा कॉनिकल रूफ है, दूसरा सिलेंड्रिकल शेल है और तीसरा मेरा हेमिस्फेरिकल बॉटम है। तो इसके यहाँ पर जो प्लेट यूज करी होगी इसकी कुछ अलग थिकनेस होगी, मानो टी वन होगी। ये जो हेमिस्फेरिकल जो शेल है इसके लिए जिसका यूज किए गए, मानो इसके इसमें जो प्लेट यूज की गई है उसकी थिकनेस टी थ्री होगी, और जो सिलेंड्रिकल शेल है इसमें जो प्लेट का यूज किया गया है इसकी थिकनेस टी टू रहेगी। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको कैलकुलेट करना है, मतलब cylindrical shell, suspended hemispherical bottom and conical portion के अंदर आपको थिकनेस कैलकुलेट करना है प्लेट्स की। कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, देन स्टेप थर्ड हमारी होने वाली है design of joints of tank. कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो आपका हेमिस्फेरिकल पोर्शन है ये, ये आपका सिलेंड्रिकल पोर्शन से जॉइंटेड होगा किसी किसी की मदद से। साथ में दोस्तों ये अगर आप सिलेंड्रिकल जो है इसको खोलेंगे तो एक रेक्टेंगल जैसा आपको दिखाई देगा। जब आप इसको फोल्ड कर देंगे तो टॉप से देखेंगे तो एक इस टाइप का दिखाई देगा। तो ये यहाँ पर भी इसमें कुछ जॉइंट जॉइंट हमने लगाए होंगे, तो इन जॉइंट को भी आपको डिजाइन करना है। ठीक है, तो ये क्या बोला कि आपको डिजाइन करना है joint of tanks in cylindrical portion as और शेल प्लेट या हेमिस्फेरिकल पोर्शन और या फिर प्लेट्स। ठीक है, तो यहाँ पर इसको किस तरह से करेंगे वो अभी आपको मैं बताने वाला हूँ। देन फाइनल दोस्तों हम लोग बात करेंगे connection to hemispherical bottom shell with cylindrical shell, मतलब कि जो हेमिस्फेरिकल बॉटम है ये और जो सिलेंड्रिकल शेल इन दोनों के बीच में जिसकी मदद से इनको हमने कनेक्ट किया उसको भी हमको डिजाइन करना है। ठीक है, तो ये बेसिक से चार स्टेप्स है अकॉर्डिंग टू हमारे इस क्वेश्चन के हिसाब से। ठीक है, इस क्वेश्चन दोस्तों इस क्वेश्चन में हमको रिंग बीम डिजाइन करने को नहीं बोला है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग रिंग बीम को भी डिजाइन करना सीखेंगे, लेकिन फिलहाल हम यहाँ तक डिजाइन करेंगे जहां तक कि क्वेश्चन ने हमसे बोला है। तो ये चार स्टेप्स मेन होने वाली है। अब हम लोग फर्स्ट स्टेप की तरफ मूव करते हैं कि किस टाइप से हम लोग क्या कैलकुलेट करेंगे, साइज कैलकुलेट करेंगे किसी भी टैंक की। क्लियर है? तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले गिवन मेरे को क्या बोला है कि डिजाइन करना है, मेरे को क्या water tank डिजाइन करना है, है ना। अब मेरे को अगर water tank डिजाइन करना है तो उसके लिए कुछ चीजें मेरे पास होनी चाहिए। अब सबसे पहली स्टेप में आपको बताया था कि आपको क्या निकालना है, उसकी साइज डिटरमाइन करनी है। साइज किस टाइप से आप डिटरमाइन कर सकते हैं दोस्तों, आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है, क्वेश्चन के अंदर अगर आपको मैं बताऊं तो क्वेश्चन के अंदर आपको बहुत जरूरी चीज दी गई है जो कि है मेरी कैपेसिटी। कैपेसिटी आपको 250 किलो लीटर दी गई है। अब 250 दोस्तों किलो लीटर है, इसको आपको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है। तो किलो का मतलब क्या होता है, 10 की पावर 3, और एक लीटर में मेरे कितना होता है, 10 की पावर माइनस थ्री मीटर क्यूब होता है। मतलब सीधा सीधा आप 250 इंटू टेन की पावर 3 करेंगे और 10 की पावर माइनस थ्री करेंगे तो ये मीटर क्यूब में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ से कैंसिल होके आपकी सीधे सीधे कैपेसिटी या फिर जो वॉल्यूम है वो आ जाएगा कितना, 250 मीटर क्यूब। क्लियर हुई यहाँ तक की बात?
तो सीधी सिंपल सी भाषा में सबसे पहले आपको जो कैपेसिटी किलोलीटर के अंदर दी गई है उसको आपको मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर लेना है। किस टाइप से किए ये मैं आपको बता दिया हूँ। यहाँ पर एक बार मैं लिख देता हूँ, आप इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेना कि 1 kilo litre is equals to होता है दोस्तों 10 की पावर 3 लीटर। साथ में दोस्तों 1 लीटर इज इक्वल्स टू होता है 10 की power minus three of metre cube. ये डाटा आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। अब इस टाइप का कुछ टैंक हमको डिजाइन करना है। तो दोस्तों मैंने जो ये सिलेंड्रिकल शेल जो है इसकी हाइट जो है उसको एच बोल दिया सपोज, और जो कॉनिकल रूफ है हमारा या कॉनिकल टॉप जो है इसकी जो हाइट है उसको एच डैश बोल दिया, और जो हेमिस्फेरिकल बॉटम है इसका डायमीटर डी है, है ना, तो इसका ये जो रेडियस वाला है तो ये कितनी हो जाएगी, डी बाई टू हो जाएगा। ये आपको बेसिक ज्योमेट्री से पता होगा, ठीक है। अब हमने क्या बोला, यहाँ पर लिख दिया the tank has cylindrical and suspended spherical bottom with conical roof. Clear है ये चीज। अब हम लोग आगे की बात करते हैं दोस्तों। सबसे पहली स्टेप आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, that is determination of size of tank. जो टैंक है उसकी साइज को हमको डिटरमाइन करना है, तो उसके लिए क्या कुछ करेंगे हम लोग दोस्तों। टोटल वॉल्यूम जो रहेगा इस टैंक का वो क्या हो जाएगा, volume of 1 plus volume of 3। मतलब कि यहाँ से अगर आप देखेंगे तो, अ, सॉरी वॉल्यूम ऑफ 2 इसका और ये टोटल वॉल्यूम जो रहेगा, कैपेसिटी मतलब कि वाटर जो स्टोर होगा इस टैंक के अंदर इतने इतने पोर्शन में ही वाटर स्टोर करेंगे। ये तो केवल हमारा एक प्रकार का क्या है, कवर है दोस्तों, कवर है, इसके अंदर हम लोग वाटर स्टोर नहीं कर सकते। तो जो जिस पोर्शन में वाटर स्टोर हो रहा है वो पोर्शन कौन सा है मेरा, जिसको मैंने अभी हेच किया है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर क्या कह सकता हूँ, वॉल्यूम बराबर वॉल्यूम ऑफ पोर्शन 2 प्लस में वॉल्यूम ऑफ पोर्शन 3, मतलब कि इस पोर्शन का वॉल्यूम प्लस इस पोर्शन का वॉल्यूम। अब यहाँ तक की बेसिक सी बातें थी जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। आगे अगर बात करें दोस्तों तो वॉल्यूम ऑफ 2 ये हमारा कैसा है, सिलेंड्रिकल पोर्शन है, सिलेंड्रिकल पोर्शन है, तो सिलेंड्रिकल पोर्शन का वॉल्यूम क्या होता है दोस्तों, ये होता है मेरा पाई, है ना, pi by four D square into H, that is ये एरिया और उसकी हाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको जो पोर्शन 2 रहेगा उसका वॉल्यूम मिल जाएगा, ठीक है। साथ में दोस्तों हेमिस्फेरिकल है तो हेमिस्फीयर आपको स्फीयर का वॉल्यूम पता होगा, स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है मेरा, वो होता है मेरा four by three pi R cube, ये होता है। यहाँ पर अगर आप इसको डी के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो फोर बाय थ्री पाई आर की जगह आपको क्या रख देना है, डी बाई टू का आप क्यूब रख दो। सीधे सिंपल से यहाँ से आप जिस, जब इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये तो यहाँ से आपको स्फीयर का वॉल्यूम मिल जाएगा। अब हेमिस्फेरिकल, हेमिस्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है दोस्तों, ये मानो स्फीयर है, इसको काट दोगे आप तो हेमिस्फीयर बन जाएगा, मतलब कि जो स्फीयर का वॉल्यूम है उसको आप हाफ कर दो। इसको अगर मैं डिवाइडेड बाय 2 कर देता हूं तो ये मेरा हेमे, हेमिस्फीयर का वॉल्यूम मुझे मिल जाएगा। क्लियर हुई ये बात? तो सीधी सिंपल सी भाषा में जो हमारी कैपेसिटी है ठीक है, या जो साइज है टैंक की वो क्या है, volume of 2 plus volume of 3। Volume of 2 हमने इस टाइप से लिखा है और वॉल्यूम ऑफ 3 हमने इस टाइप से लिखा है। दोनों को जब आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको दोस्तों कुछ चीजें देखने को मिलेगी। दैट इज, जब आप इसको सॉल्व करेंगे that is pi by four D square H, और यहाँ से ये एक्सप्रेशन आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आई एस कोड जो है इंडियन स्टैंडर्ड कोड, वो बोलता है कि जो एच है, एच को आपको 0.8 ऑफ डी आप अज्यूम कर लो। क्या बोला कि जो हाइट ऑफ हमारी क्या है, height of hemispherical sorry, uh, cylindrical shell जो है उसको आप 0.8 टाइम्स ऑफ डायमीटर मान लो, ठीक है। तो मैं जब एच की जगह 0.8 टाइम्स ऑफ डी पुट करता हूं तो आपको कुछ इस टाइप का चीज यहां से देखने को मिलेगी। That is volume of tank बराबर ये हमने अज्यूम किया कि एच जो है पॉइंट ऑफ एट डी है, ये आई एस कोड से मिला, इंडियन स्टैंडर्ड कोड जो है हमारा वहां से देखने को मिल रहा है। कोड दोस्तों, कोड की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो सीधे सीधी बोली वॉल्यूम बराबर जहां जहां पर एच था वहां पर आपने क्या पुट किया, पॉइंट एट ऑफ डी पुट कर दोगे और यहाँ पर एज इट इज जाएगा। जब वॉल्यूम आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो सिंप्लीफाई करने पर आपको डी क्यूब की वैल्यू कुछ मिलेगी। डी क्यूब की वैल्यू यहाँ से आपको 280.8 मीटर क्यूब मिल जाएगा और आप डी यहाँ से निकाल सकते हैं जो कि 6.54 मीटर आ रही है। इसको आप ऑलमोस्ट इक्वल्स टू 6.55 मीटर मान सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक कोई समस्या आपको नहीं रहनी चाहिए। दोस्तों हमने यहाँ पर क्या किया था, हमने यहाँ पर h को कितना माना था, 0.8 ऑफ डी माना था। तो यहाँ से मेरे पास अगर d आ गया तो मैं h की वैल्यू निकाल सकता हूँ d को यहाँ सब्स्टिट्यूट करके। तो h, आपने h की वैल्यू निकाल दी यहाँ से सीधे सीधे, 0.8 टाइम्स ऑफ d आप करोगे तो h की वैल्यू आपको कितनी आ रही है, 5.239 आ रही है, जिसको 5.24 हम लोग अप्रोक्स कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक की सारी कैलकुलेशन आपको क्लियर होनी चाहिए। आगे हम बात करेंगे अब दोस्तों एच डैश क्या है था, मैंने आपको बताया था कि ये इस टाइप से मेरा जो टैंक था वो था कुछ, ये मेरा एच था, ये मेरा डी बाई टू था और ये जो मेरा था एच डैश था, ठीक है। मतलब कि जो कॉनिकल रूफ है उसकी जो हाइट थी वो एच डैश थी जो कि डी बाई फोर है। डी बाई फोर हम लोगों को कोड बताता है, ठीक है, कि जो कॉनिकल रूफ होता है उसकी जो हाइट है आपको डी बाई फोर लेकर चलनी है। तो यहाँ से सीधे सीधे आप एच डैश की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, वो कितनी आ गई 1.64 मीटर। क्लियर है, सॉरी। तो फ्रेंड्स ये जो था यहाँ तक की स्टेप्स मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। तो मैं आपको एक बार बताता हूँ कि हमने बात करी, सबसे पहले टैंक डिजाइन करना है, टैंक कौन-कौन से स्टेप्स है वो मैं आपको बताया एंड स्टेप्स बताया। उसके बाद में हमने बात करी क्या, एक मिनट रुकिएगा।
ठीक है, तो हमने उसके बाद में बात करी, ये सारी चीज़ें कैलकुलेशन करी, किस टाइप से कैलकुलेशन करना है, स्टेप फर्स्ट फिर मैंने आपको बताया। देन यहाँ पर हमने कैपेसिटी डिटरमाइन कर ली टैंक की। देन उसके बाद में हमने और कुछ चीज़ें देखी, और कुछ चीज़ें देखी जैसे कि किस टाइप से यहाँ पर ये होने वाली है। अब हम लोग मूव करेंगे दोस्तों स्टेप टू की साइड, कि स्टेप टू किस तरह से प्रोसीड करना है। तो स्टेप टू के अंदर हमको कैलकुलेशन करना है किसकी, थिकनेस प्लेट की। ठीक, मतलब कि ये जो टैंक बनाने में जो यहाँ पर जो प्लेट यूज की गई है इनके लिए थिकनेस हम लोगों को कैलकुलेट करनी है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किसके, सिलेंड्रिकल पोर्शन के अंदर। ठीक है, किसके बाद अंदर बात करेंगे दोस्तों, जो सिलेंड्रिकल पोर्शन है, सिलेंड्रिकल पोर्शन के अंदर जो प्लेट्स यूज की गई है उसकी थिकनेस हम लोग कैलकुलेट करना चाहेंगे। ठीक है, तो ये जो पोर्शन है इसके यहाँ पर थिकनेस हम लोग कैलकुलेट करते हैं। किस टाइप से करेंगे दोस्तों, थिकनेस का फॉर्मूला ये है कि T is equals to gamma H D upon two, ठीक है, ईटा सिग्मा ए टी। ठीक है, यहाँ पर ये सारी चीजें हमको पता होनी चाहिए। देखो H और D हम लोगों ने निकाल लिया, गामा हमको पता है यूनिट वेट ऑफ वाटर है, टू पता ही है, ये जो है हमको क्या ईटा इसकी वैल्यू दी गई है, दैट इज एफिशिएंसी जो रहती है वो हमको दी गई है जॉइंट के लिए या IS code के अंदर मेंशन होती है। सिग्मा एटी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। दोस्तों जब आप सारी वैल्यूज इसके अंदर पुट करेंगे, दैट इज अगर मैं आपको बताऊं कौन कौन सी वैल्यूज अगर इसके अंदर आप पुट करेंगे, इसके अंदर आप वैल्यूज पुट करेंगे कौन कौन सी, जैसे कि यहाँ पर आप h की वैल्यू पुट कर देंगे, mm के अंदर आप पुट कर सकते हो या फिर मीटर के अंदर भी आप रख सकते हो, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको mm में कन्वर्ट कर ले एंड देन पुट कीजिएगा। ठीक है, तो गामा की वैल्यू आप क्या लेकेंगे, nine point eight one into ten की पावर माइनस सिक्स न्यूटन पर एम एम क्यूब आप पुट कर देंगे। H की वैल्यू five point two four into ten की पावर थ्री एम एम पुट करना है यहाँ पर। D की वैल्यू आपको six point five five into ten की पावर थ्री एम एम पुट कर देना। एफिशिएंसी जो रहेगी जॉइंट की दोस्तों 75% है, इसको आपको कैसे पुट करना है, 0.75 आप पुट कर देना इस फॉर एक्सप्रेशन में। हुप्स स्ट्रेस जो होता है दोस्तों ये हमारा आएगा point eight times into point six of F of Y. ठीक है, और इसकी जो वैल्यू आएगी आपकी 120 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आएगी। ठीक है, तो इसको आप सीधे यहाँ पर पुट कर देना है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ तक की कोई भी समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। ये जो है दोस्तों आप लोगों ने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के अंदर पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा है तो कोई बात नहीं, आप इस फॉर्मूले को या तो याद रख लीजिए या फिर कोड के अंदर भी ये हमको दिया जाता है। ठीक है, जब आप इसके अंदर सारी वैल्यूज पुट करेंगे तो उसके बाद में आपको सीधे सीधे यहाँ से थिकनेस देखने को मिल जाएगी। थिकनेस आएगी हमारी 1.87 एम एम। क्लियर है। अब लेकिन आपको क्या करना है, इस थिकनेस के अंदर 1.5 एम एम एक्स्ट्रा ऐड करना है कोरोजन के लिए। ठीक है, क्योंकि क्या होता है जब आपने वहां पर प्लेट लगा दी है तो वहां पर कुछ कोरोजन आपको देखने को मिल रहा होगा।
ठीक है। कोरोजन उसकी वजह से क्या होगा, कोरोजन की वजह से आपको इसकी जो प्लेट की थिकनेस रहेगी उसको इंक्रीज करना होगा, उसको आप point one, one point five M M से इंक्रीज कर दीजिएगा, तो जो टोटल थिकनेस आएगी प्लेट की हो जाएगी one point eight seven plus one point five बराबर आ जाएगी थ्री पॉइंट थ्री सेवन, जो कि लेस देन सिक्स एम एम। इसलिए दोस्तों आई एस कोड हमको बोलता है कि जो मिनिमम थिकनेस आपको रखनी है जब आप ये टैंक डिजाइन कर रहे हैं, तो इस टैंक को डिजाइन करने के लिए जब प्लेट का आपने यूज किया है उस प्लेट की मिनिमम थिकनेस आपको सिक्स एम एम रखनी है। लेकिन हमने जो यहाँ से कैलकुलेट करी है इस एक्सप्रेशन से, वो थिकनेस हमारी सिक्स एम एम से कम आ रही है, तो हम क्या करेंगे वहां पर कम से कम सिक्स एम एम वाली प्लेट लगाएंगे। ठीक है, ये चीज मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो जानी चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ तक की बात मैं आपको बता दिया। स्टेप टू में अभी तक हमने सिलेंड्रिकल पोर्शन के अंदर थिकनेस कैलकुलेट करी और जो कैलकुलेटेड थिकनेस है हमारी सिक्स एम एम से कम आ गई, हेंस हमको कम से कम सिक्स एम एम की प्लेट प्रोवाइड कराना है। यहाँ पर मैं लिख भी दिया हूँ, since thickness is less than six M M, hence provide minimum thickness of six M M throughout the complete height of the cylindrical portion. मतलब कि ये सिलेंड्रिकल पोर्शन ऐसा कुछ है मेरा, तो इस सिलेंड्रिकल पोर्शन के अंदर दोस्तों पूरी की पूरी कंप्लीट हाइट है ना, कि जो यहाँ पर आपने जिस प्लेट का यूज किए हैं इस प्लेट की थिकनेस जो रहेगी वो कितनी रहनी चाहिए, thickness is equal to six M M आपको रखना है कम से कम। ठीक है, तो पहली चीज मैंने आपको क्लियर कर दी कि किस तरह से हमने सिलेंड्रिकल शेल जो है इसके अंदर थिकनेस कैलकुलेट करी। अब बात करते हैं दोस्तों हेमिस्फेरिकल बॉटम। जैसे कि ये मेरा क्या था, टैंक था, इस टैंक को मेरे को डिजाइन करना है, तो ये इसके लिए हमने थिकनेस कैलकुलेट करी। अब ये जो हेमिस्फेरिकल बॉटम है जिसको मैंने अभी शेड किया है, इसके लिए थिकनेस मेरे को कैलकुलेट करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर ये एक्सप्रेशन है thickness is equals to gamma H D upon four eta sigma A T. अब ये स्मॉल एच क्या है, स्मॉल एच अगर मैं आपको बात करूं दोस्तों तो ये पूरा का पूरा ये वाला जो पोर्शन है ना मेरा, ये स्मॉल एच है। मतलब स्मॉल एच मेरा क्या क्या से मिलेगा, एक तो एच दैट इज ये सिलेंड्रिकल शेल है इसकी हाइट, साथ में ये जो नीचे डी बाई टू था मेरा इसको जोड़ देंगे तब आपको यहाँ पर स्मॉल एच की वैल्यू मिलेगी जो कि एट पॉइंट फाइव टू आएगा। क्योंकि फ्रेंड्स सुनिएगा, मेरे को हेमिस्फेरिकल बॉटम जब मैं डिजाइन करूंगा तो इसको इस तरह से डिजाइन करूंगा कि जो यहाँ पर जो स्फेरिकल सेल है, सॉरी सिलेंड्रिकल शेल है, इसके अंदर भी जो वाटर स्टोर्ड है उसको भी, उसके जो वेट है उसको भी ये क्या करे, अ, सहन कर सके। कौन, ये हेमिस्फेरिकल बॉटम वाला है। तो इसलिए मैंने पूरी की पूरी वो हाइट कंसिडर करी है यहाँ से यहाँ तक की।
क्लियर हुआ? क्या बोला मैं कि जब हमने थोड़ी देर पहले जब अभी सिलेंड्रिकल शेल को डिजाइन किया था तो सिलेंड्रिकल शेल के लिए हमने केवल एच हाइट कंसिडर करी थी, क्योंकि इसको हमको केवल एच हाइट के वाटर के लिए ही डिजाइन करना था, क्योंकि इस एच हाइट के ऊपर हमने वाटर स्टोर नहीं करना है। लेकिन जब मैं हेमिस्फेरिकल बॉटम शेल को डिजाइन करूँगा तो इसको मेरे को इस एच हाइट के वाटर के लिए भी डिजाइन करना होगा, इसलिए मैं कंबाइंड हाइट लूँगा दोनों की, दैट इज ये हाइट भी और साथ में ये हमारा जो हेमिस्फेरिकल बॉटम के अंदर जो वाटर रहेगा उसको, क्योंकि दोनों के वेट को इस हेमिस्फीयर को क्या करना पड़ेगा, सहन करना पड़ेगा, ठीक है ना। इसलिए स्मॉल एच जो है वो मैंने कैलकुलेट किया और वो कितना आ गया, 8.52 मीटर मेरा आ गया है, ठीक है। अब दोस्तों सीधा सा ये वही एक्सप्रेशन है, जैसे कि, अ, आप लोगों ने दो टाइप की वेसल्स पढ़ी होगी, एक थी हमारी सिलेंड्रिकल वेसल और एक होती है स्फेरिकल वेसल। ये स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में आपको पढ़ाया गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हेमिस्फेरिकल बॉटम में एक प्रकार का ये स्फेरिकल वेसल जैसा है। स्फेरिकल वेसल के अंदर ये जो थिकनेस, अ, कैलकुलेट करने का ये एक्सप्रेशन होता है गामा एच डी अपॉन फोर, वहाँ पर 2 आ रहा था, यहाँ पर 4, फर्क इतना ही है बस, ठीक है। तो इसके अंदर भी आप सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो यहाँ से आपको थिकनेस की वैल्यू कितनी मिलेगी दोस्तों, 1.52 mm मिल जाएगी। क्लियर है? क्या गामा डी ईटा और सिग्मा एटी की जो वैल्यू है जो कि हम प्रीवियस केस में कैलकुलेट किए वही पुट करना, ये सारी वैल्यूज आप यहाँ से उठा के उस वाली इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो यहाँ से आपको थिकनेस मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी? थिकनेस मिल जाएगी किसके लिए? हेमिस्फेरिकल बॉटम के लिए। अब फ्रेंड्स यहाँ से अगर एक चीज आप ऑब्जर्व करेंगे तो ऑब्जर्व करने पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ से देखने को मिला है कि जो थिकनेस आई है, ठीक है, हेमिस्फेरिकल बॉटम के अंदर जो थिकनेस आपकी आई है वो कितनी आई है, 1.52 mm आई है। इसके अंदर आप 1.5 mm कोरोजन के हिसाब से जोड़ दीजिएगा तो जो टोटल थिकनेस रहेगी आपकी या थिकनेस फाइनल जो रहेगी 1.52 प्लस 1.5 डेट इज 3.02, जो कि 6 mm से कम आई है। मतलब यहाँ पर भी मैं बोलूँगा कम से कम हमको 6 mm की प्लेट प्रोवाइड कराना पड़ेगा, किसके लिए? बॉटम हेमिस्फेरिकल शेल के लिए। क्लियर हुई ये बात दोस्तों? अभी तक दोनों केस के लिए हमने थिकनेस कैलकुलेट करी है और यहाँ पर अगर मैं आपको बात करूँ थिकनेस फॉर सिलेंड्रिकल शेल वो भी मेरी आई थी लेस देन 6, है ना, और यहाँ पर थिकनेस फॉर स्फेरिकल शेल वो भी आई लेस देन 6, तो मुझे कम से कम 6 mm प्रोवाइड कराना पड़ेगा, इतनी थिकनेस की प्लेट से मैं यहाँ पर टैंक बनवाऊँगा, ठीक है। अब दोस्तों एक और पोर्शन जो बचा है हमारे पास वो है कॉनिकल पोर्शन। कॉनिकल पोर्शन कौन सा हो गया दोस्तों, ये जिसको मैं अभी रेड कलर से हेच कर रहा हूँ। तो इसके लिए दोस्तों IS code जो है इंडियन स्टैंडर्ड कोड, उन्होंने बोल दिया है कि आप सीधे सीधे 5 mm थिकनेस की प्लेट प्रोवाइड करा दो जिसकी पिच आपकी वन इस टू फोर में रहनी चाहिए। क्या बोला कि ये इस टाइप का आपका कोनिकल रूफ होना चाहिए, है ना।
ये है। तो इसको मैंने आपको डिजाइन करना बता दिया, ये भी बता दिया। अब ये जो कॉनिकल रूफ है, यहाँ पर आपको सीधे सीधे जो प्लेट्स यहाँ पर यूज करी है उसको आपको 5 एम एम की प्लेट से बनानी है, मतलब thickness is equals to 5 M M बोल दिया गया है। ये इंडियन स्टैंडर्ड कोड के अंदर स्पेसिफाइड है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों स्टेप 2 मेरे ख्याल से यहाँ पर हम लोगों ने कंप्लीट कर दी है। मैं आपको आगे बढ़ने से पहले एक बार बता देता हूँ कि हम लोगों ने अभी तक क्या बात करी है। हम लोगों ने अभी तक यहाँ पर पहली स्टेप्स देख ली कि determination of size of tank, साथ में determination of thickness of plate, cylindrical, suspended hemispherical and conical portion, तीनों के लिए मैंने आपको थिकनेस भी कैलकुलेट करना बता दी। अब दोस्तों हम लोग नेक्स्ट स्टेप की तरफ मूव करेंगे और वो है हमारी स्टेप नंबर 3, जिसके अंदर हमको बात करनी है design of joints of tank. जो टैंक रहेगा उस टैंक के जॉइंट्स को अब हमको डिजाइन करना सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मानो कि ये कुछ मेरा सिलेंड्रिकल, अ, जो है पोर्शन वो इससे मिलकर मेरा बन रहा है। ये एक रेक्टेंगल था, है ना। रेक्टेंगल को जब मैं ज्वाइन करूंगा तो ये यहाँ पर अगर मैंने ज्वाइंट प्रोवाइड कराया तो मानो मैंने यहाँ पर रिवेटेड कनेक्शन के थ्रू मैं इनको ज्वाइन कर रहा हूँ, ठीक है। जब इसको आप फोल्ड कर देंगे, फोल्ड करेंगे तो एक सिलेंड्रिकल शेप यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो जब ये रिवेट आपने यूज किए हैं, इन रिवेट का जो नॉमिनल डाया रहेगा वो आपको 16 एम एम पुट करना है। मान लिया मैंने लेट, लेट की जो रिवेट हम लोगों ने यूज किया है उस रिवेट का जो नॉमिनल डायामीटर है वो मेरा 16 एम एम है। साथ में हमने बात करी दोस्तों फील्ड ड्रिवन यूज कर रहे हैं, मतलब कि जहां पर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, जिस जगह हम लोग water tank डिजाइन कर रहे हैं, बना रहे हैं, वहीं पर हम लोगों ने रिवेटिंग कराई है, इसलिए उसको फील्ड ड्रिवन बोला है। साथ में लेफ्ट जॉइंट वहां पर प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहां तक की बात मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। अब अगर मैं आपको बताऊं, आपने स्टील फर्स्ट पढ़ा होगा, ठीक है, तो स्टील फर्स्ट पढ़ा होगा तो अब यहाँ पर हमको देखना है, क्या देखना है अब हमको कि ये जो जॉइंट्स हम लोग या जो रिवेट हम लोग प्रोवाइड करा रहे हैं इनके बीच में कितना गैप रखें, ठीक है, इन दो रिवेट्स के बीच में कितना गैप रहे, उस गैप को हमको कैलकुलेट करना है। उसी गैप को हम लोग दोस्तों पी से डिनोट कर रहे हैं, जिसको हम लोग पिच बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे कि हमने थिकनेस कैलकुलेट करी थी तीनों पोर्शन के लिए अलग-अलग, ऐसे ही यहाँ पर हम लोग क्या कैलकुलेट करने वाले हैं, पिच कैलकुलेट करेंगे तीनों पोर्शन के अलग-अलग, है ना। तो सबसे पहले हम लोग किसकी बात करेंगे, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे दोस्तों सिलेंड्रिकल पोर्शन की। पिच का फॉर्मूला दोस्तों होता है two into R B upon hoops stress per linear vertical height, क्योंकि यहाँ पर एच हाइट की मुझे बात करनी है सिलेंड्रिकल शेप के लिए या फिर सिलेंड्रिकल पोर्शन के लिए। तो जो भी हुप्स स्ट्रेस यहाँ पर जनरेट हुई है पूरी इस हाइट के अलोंग, उसके अकॉर्डिंग मेरे को पिच कैलकुलेट करना है, ठीक है।
सॉरी, तो ये पिच का फॉर्मूला होता है two into R V upon hoops stress पर लीनियर वर्टिकल फोर्स, जिसको मैंने एफ वन से डिनोट किया है। आरवी क्या होता है दोस्तों, ये होता है मेरा रिवेट वैल्यू, रिवेट वैल्यू। ये दोस्तों आप स्टील फर्स्ट में पढ़े होंगे, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा, आप निश्चिंत रहिए, अगर आपने स्टील फर्स्ट का आपको कुछ भी नहीं आता ना तो भी आप इसको अच्छे से कर पाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। रिवेट वैल्यू क्या होती है दोस्तों, ये मिनिमम होती है हमारी बियरिंग स्ट्रेंथ और शेयरिंग स्ट्रेंथ की, ठीक है। क्या बोला मैं, आरवी से डिनोट करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं रिवेट वैल्यू, और ये रिवेट वैल्यू मिनिमम होती है किससे, बियरिंग स्ट्रेंथ की और शेयरिंग स्ट्रेंथ की। क्लियर है। शेयरिंग स्ट्रेंथ कैलकुलेट करने का ये फॉर्मूला होता है pi by four D square tau V F, जहां पर, अ, डी नोट क्या है दोस्तों, डी नोट हमारा होता है होल डायामीटर, होल डायामीटर यहाँ पर लिखा है। इसको किस तरह से निकाल सकते हैं दोस्तों कि hole diameter is equals to nominal diameter, nominal diameter plus में 1.5 करना है, दैट इज 16 हमारा क्या था, नॉमिनल डायमीटर था, प्लस 1.5 एम एम करेंगे तो यहाँ से हमको होल का डायमीटर मिल जाएगा कितना, 17.5 एम एम, ठीक है। साथ में दोस्तों टाउ बी एफ जो है डिजाइन शेयर स्ट्रेंथ है हमारी, क्लियर है, डिजाइन शेयर स्ट्रेंथ है जिसको कि टाउ बी एफ को हम लोग 0.8 टाइम्स ऑफ हमारे अलाउबल शेयर स्ट्रेंथ ले लेंगे तो यहाँ पर 80 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आपको देखने को मिलेगा। ये I S code I S 800 1994 के अंदर दिया गया, ठीक है। तो यहाँ तक की बात मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी कि रिवेट वैल्यू क्या होता है, मिनिमम होता है इन दोनों का, डेट इज बियरिंग स्ट्रेंथ और शेयरिंग स्ट्रेंथ का। शेयरिंग स्ट्रेंथ इस फॉर्मूले से हम लोग कैलकुलेट करेंगे, जहां पर डी नोट क्या है मेरा होल डायमीटर है, किस तरह से निकालेंगे, जो कि रिवेट का डायमीटर 16 एम एम हमने अज्यूम किया था, साथ में 1.5 एम एम हम लोग उसमें एक्स्ट्रा प्रोवाइड करेंगे क्लियरेंस के लिए। जैसे कि अगर ये मानो ये होल था, है ना, इस होल के अंदर आपको ये कुछ इस टाइप का रिवेट डालना है, तो ये जो रिवेट है, ठीक है, ये रिवेट का डायमीटर तो दोस्तों 16 एम एम है मेरा। अब इसके लिए कुछ क्लियरेंस छोड़ना पड़ेगा जिससे कि रिवेट इसके अंदर आसानी से जा सके, ठीक है। तो इसलिए हम लोगों ने 1.5 एम एम एक्स्ट्रा इसमें क्या किया, ऐड किया है, क्लियर है। तो यहां तक की सारी बातें क्लियर हो जानी चाहिए। ऐसे ही टाउ बी एफ बराबर क्या हो जाएगा, डिजाइन स्ट्रेंथ या डिजाइन शेयर स्ट्रेंथ हो गया, क्लियर है। हाँ, अब आगे की बात हम लोग करेंगे। यहाँ तक की चीज क्लियर हो जानी चाहिए कि शेयरिंग स्ट्रेंथ इस फॉर्मूले से आती है। अब बियरिंग स्ट्रेंथ मैं आपको निकालना बताता हूँ दोस्तों। शेयरिंग स्ट्रेंथ आप रिवेट के निकाल लो पहले, तो सीधे सीधे pi by four D naught की वैल्यू आप पुट करेंगे 17.5 का square into tau V F जो कि हमने कैलकुलेट किए हैं वो कितना जाएगा 80। टाउ वी एफ कहाँ पर कैलकुलेट किए दोस्तों, टाउ वी एफ हमारा 0.8 इंटू ऑफ 100 था, that is 0.8 times of allowable shear strength, यहाँ से 80 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में आ जाएगा, ठीक है। सीधे सीधे आप यहाँ पर इसको सब्स्टिट्यूट करेंगे तो यहाँ से आपको जो शेयरिंग स्ट्रेंथ की वैल्यू है जिसको मैंने एस एस से डिनोट कर दिया है उसकी वैल्यू कुछ इतनी देखने को मिल गई आपको, कितनी, 19242.255 न्यूटन, क्लियर है।
ऐसे ही हम लोग दोस्तों बियरिंग स्ट्रेंथ कैलकुलेट करेंगे। बियरिंग स्ट्रेंथ कैलकुलेट करने का ये फॉर्मूला होता है D naught T into sigma P F, ठीक है। अलाउबल बियरिंग स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, 300 न्यूटन एम एम स्क्वायर होती है। डिजाइन बियरिंग स्ट्रेंथ आपको निकालना है तो 0.8 टाइम्स ऑफ 300 करोगे आपको तो, अ, सिग्मा पी एफ जो आ जाएगा आपका 240 आता है। दोस्तों ये क्राइटेरिया आपको IS कोड के अंदर दिया गया है, इंडियन स्टैंडर्ड कोड के अंदर आपको दिया गया है, ठीक है। तो सीधे सीधे आप डी नोट की वैल्यू 17.5 पुट किए। टी जो है दोस्तों थिकनेस ऑफ प्लेट, हम लोगों ने जो थिकनेस वहां पर निकाली थी वो मेरी कुछ आ रही थी 6 से कम, थिकनेस जो आई थी मेरी 6 एम एम से कम, लेकिन हमको IS कोड बोलता है कि कम से कम आपको 6 एम एम थिकनेस प्रोवाइड करानी है, तो वही थिकनेस की वैल्यू यहाँ पर 6 आपने डाल दी है। साथ में सिग्मा पी एफ हम लोगों ने कैलकुलेट किया है, डिजाइन बियरिंग स्ट्रेंथ पी एफ बोल दो या फिर बी एफ बोल दो इसको, ठीक है। तो वो यहाँ पर हमको 240 सीधे पुट कर देना है। तो यहाँ से जो आपकी आएगी क्या बियरिंग स्ट्रेंथ आ जाएगी, जिसको एस बी से बोले वो 25200, ठीक है, न्यूटन आ जाएगी। यहां से दोस्तों आपको एक चीज ऑब्जर्व करना है, क्या ऑब्जर्व करना है कि, अ, बियरिंग स्ट्रेंथ और शेयरिंग स्ट्रेंथ में कौन ज्यादा आ रहा है। मेरी, अ, बियरिंग स्ट्रेंथ ज्यादा है और शेयरिंग स्ट्रेंथ मेरी कम है। हेंस मैं क्या कह सकता हूं, यहां से रिवेट वैल्यू जो रहेगी मेरी मिनिमम होती है शेयरिंग स्ट्रेंथ और बियरिंग स्ट्रेंथ की। हेंस रिवेट वैल्यू जो रहेगी मिनिमम रहेगी, या तो ये या फिर ये, दोनों में कौन सा मिनिमम है, तो मिनिमम दोस्तों 19424 हमारी क्या है, मिनिमम है। दैट इज शेयरिंग स्ट्रेंथ जो है, क्या बोला मैं, शेयरिंग स्ट्रेंथ, शेयरिंग स्ट्रेंथ क्या है मेरी, शेयरिंग स्ट्रेंथ मिनिमम है। हेंस रिवेट वैल्यू क्या हो जाएगी मेरी, ये आ जाएगी, ठीक है। यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्या आपको नहीं रहनी चाहिए। तो रिवेट वैल्यू निकालना समझ में आया आपको किस टाइप से निकालते हैं रिवेट वैल्यू। एक बार फिर से देख लीजिए आप कि हमने किस टाइप से रिवेट वैल्यू को कैलकुलेट किया है। फ्रेंड्स यहाँ पर हमने देखा रिवेट वैल्यू मिनिमम होती है किसकी, बियरिंग स्ट्रेंथ और शेयरिंग स्ट्रेंथ की। शेयरिंग स्ट्रेंथ मैंने आपको बताई कि इस फॉर्मूले से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। और टाउ बी एफ क्या होता है दोस्तों, टाउ बी एफ आपका डिजाइन शेयर स्ट्रेंथ होता है, जिसको कि हम जो हमको अलाउबल शेयर स्ट्रेंथ दी गई है क्वेश्चन में उसको आप 0.8 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा सीधे सीधे। ऐसे ही हमने बियरिंग स्ट्रेंथ निकाल दी। बियरिंग स्ट्रेंथ में दोस्तों बियरिंग डिजाइन बियरिंग स्ट्रेंथ किस टाइप से निकालेंगे आप, जो भी आपको बियरिंग स्ट्रेंथ दिया है उसको 0.8 से मल्टीप्लाई कर देना, ये इंडियन स्टैंडर्ड कोड के अंदर आपको प्रोविजन दिया है, यहाँ से आप निकाल देंगे। और रिवेट वैल्यू जानते हैं मिनिमम होती है दोनों की, तो हमारा रिवेट वैल्यू कितनी आ गई, one nine four point, uh, one ninety four two four point two five five newton, ठीक है। अब आगे बात करते हैं दोस्तों, अब ये हमने रिवेट वैल्यू निकाल दिया, मतलब कि जहां पर हमको पिच कैलकुलेट करना था, पिच कैलकुलेट करने के लिए हमने रिवेट वैल्यू निकाल दिए। अब मुझे चाहिए एफ वन की value, that is hoops stress per linear vertical height, तो इसको मुझे कैलकुलेट करना है। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, हम लोग यहां पर बात करेंगे अब hoops stress per unit vertical height, that is F one मुझे कैलकुलेट करना है। तो गामा एच डी बाई 2 कर दूंगा मैं सीधे सीधे, unit weight height into diameter.
ठीक है, तो यहाँ से आपको एफ वन की वैल्यू मिल जाएगी। क्लियर? ये आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपको क्या निकालना है, हुप्स स्ट्रेस कैलकुलेट करना है पर यूनिट वर्टिकल हाइट, तो वहाँ से आप इस फॉर्मूले को लगाकर सीधे सीधे ये कैलकुलेट कर सकते हैं। और यही जहाँ से जैसे आपका एफ वन आया, टू इंटू रिवेट वैल्यू आपने निकाली, डिवाइड बाय एफ वन करेंगे तो पिच की वैल्यू आपको इतनी कुछ आ जाएगी, that is two two eight point six zero M M. Clear यहाँ तक की? अब जैसे ही पिच आई तो आपने देखा कि pitch is greater than ten T, मतलब कि मेरी टू टू एट के समथिंग पिच आई है, जो कि मेरी ज़्यादा है ten times of T, that is ये क्या है, ग्रेटर है सिक्सटी एम एम से, जो कि मेरा जो कोड है आई एस कोड बोलता है, आई एस कोड क्या बोलता है, इंडियन स्टैंडर्ड कोड बोलता है कि जो पिच है आपकी ten times of thickness of plate से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो अगर ये मेरी इससे ज़्यादा है तो मैं क्या बोलूँगा, hence provide pitch of sixty M M centre to centre distance with rivet of sixteen M M. ठीक है, समझ पाए मैंने क्या किया, ये मैंने इस टाइप से जब कैलकुलेशन करी तो मेरे को देखने को मिला कि ये जो दो रिवेट्स है, एक रिवेट ये और मानो इस तरह से कुछ है, इनके बीच की जो पिच मैं कैलकुलेट किया वो मेरी टू टू फोर कुछ आ रही है, इतनी आई है ना, हम देख लेते हैं एक बार, two twenty eight point six zero, two twenty eight point six zero आई है, जो कि ग्रेटर है सिक्सटी एम एम से। तो मैं इसको नहीं प्रोवाइड करा सकता क्योंकि आई एस कोड इस चीज़ के लिए मना करता है। हेंस मेरे को क्या बोलना है कि पिच इज इक्वल्स टू मेरे को सिक्सटी एम एम मैक्सिमम प्रोवाइड कराना है, मतलब कि दो रिवेट्स के बीच की जो दूरी है वो आपको कितनी रख देनी है, केवल और केवल आपको सिक्सटी एम एम रखना है, इससे ज्यादा नहीं रख सकते आप, इससे कम होगी चल जाएगी लेकिन इससे ज्यादा नहीं रखना। ठीक है, तो ये चीज क्लियर हो जानी चाहिए आपको कि पिच हमने कैलकुलेट कर दिया। पिच किसके लिए कैलकुलेट करी दोस्तों, ये सिलेंड्रिकल शेल के लिए। अब सिमिलर वे में हम लोग बात करेंगे हेमिस्फेरिकल पोर्शन के लिए, क्या करेंगे, पिच का कैलकुलेशन करेंगे। वही बताया, calculate hoop stress per unit length in the radial joint. अब दोस्तों हेमिस्फेरिकल, अ, बॉटम है तो ये कुछ इस टाइप का रहेगा। अब मेरे को यहाँ पर रिवेट प्रोवाइड कराने होंगे, इन इन पॉइंट्स पर मेरे को क्या करना पड़ेगा, रिवेट्स देने होंगे। ठीक है, तभी तो ज्वाइन कर पाएँगे ना हम लोग। तो सीधी सिंपल सी भाषा में स्मॉल एच कर, कैलकुलेट करना मैं आपको बता चुका था। स्मॉल एच हम लोग निकाले थे, एट पॉइंट कुछ आया था मेरा, आप पहले देख सकते हैं। जैसे कि कहाँ पर कैलकुलेट किए थे हम लोग एच, जब यहाँ पर उसकी कैलकुलेशन हम लोग किए थे, दैट इज ये स्मॉल एच की वैल्यू एट पॉइंट फाइव टू आई थी मेरी। ठीक है, तो सीधे सीधे यहाँ पर आप क्या करेंगे, स्मॉल एच की वैल्यू एट पॉइंट फाइव टू पुट करना है, यहाँ पर गामा एच डी बाय फोर, यहाँ पर फोर से डिवाइड करना है, पुट करेंगे तो एफ टू की वैल्यू आपको one thirty six point eight six newton पर एम एम आ जाएगा।
ठीक है। सिमिलर वे में दोस्तों इस एक्सप्रेशन के अंदर पिच जो है रेडियल जॉइंट के लिए twice of R V upon F two, two into R V की वैल्यू हमको पता है और एफ टू हम लोगों ने निकाला। यहाँ से आप देखेंगे पिच की वैल्यू 281.20 आ जाएगी, जो कि दोस्तों आप ध्यान दे से देखेंगे तो पिच आपकी टेन टी से फिर से ज़्यादा है, मतलब जो कि गलत है अकॉर्डिंग टू I S code. तो हेंस आपको क्या करना है कि 60 एम एम की पिच प्रोवाइड करा देना है centre to centre distance with 60 M M diameter. मतलब सीधी सी बात है कि दो रिवेट्स के बीच में आपको मैक्सिमम डिस्टेंस कितना रखना है, 60 एम एम आप रख सकते हैं बस, ठीक है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है ये। क्लियर हुई ये चीज? तो हमने यहाँ तक की बात कर ली, पिच की कैलकुलेशन कर दी। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि अभी तक मैंने आपको तीन स्टेप्स बहुत अच्छी तरह से बता दी, ठीक है। मतलब कि हमने determination of size of tank निकाल लिया है, थिकनेस प्लेट की, अ, प्लेट की थिकनेस भी कैलकुलेट कर दी है तीनों के लिए। साथ में दोस्तों जॉइंट्स को भी हमने डिजाइन कर दिया, सिलेंड्रिकल पोर्शन में भी जॉइंट को डिजाइन कर दिया और हेमिस्फेरिकल पोर्शन के लिए भी हमने जॉइंट को डिजाइन कर दिया। अब बात करेंगे दोस्तों connection to hemispherical bottom shell with cylindrical shell. मतलब कि सीधी सिंपल सी भाषा अगर मैं आपको बताऊँ क्या बात करने वाले हैं, अब हम लोग बात करेंगे कि किस टाइप से, किस टाइप से ये, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बताऊँ, ये मेरा क्या था हेमिस्फेरिकल, ये तो सिलेंड्रिकल शेल था और ये मेरा हेमिस्फेरिकल शेल था। तो किस तरह से मैं इन दोनों को ज्वाइंट, ज्वाइन करूँगा, मतलब यहाँ रिवेट की मदद से इनको मैं ज्वाइंट कर, ज्वाइन करने वाला हूँ ना, तो इन दोनों को मेरे को ज्वाइंट करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज आप ऑब्जर्व कीजिएगा कि जो ये हेमिस्फीयर है इसके ऊपर कौन-कौन सा वेट आ रहा होगा, इसके ऊपर इसका सेल्फ वेट आ रहा होगा, इसके अंदर जो पानी होगा उसका वेट आ रहा होगा, इसके ऊपर जो पानी होगा इसका भी वेट आ रहा होगा। हेंस मैं क्या कह सकता हूँ कि टोटल वेट जो रहेगा वो W one plus W two plus W three रहेगा। डब्ल्यू वन क्या है दोस्तों, weight of water in the tank, tank के अंदर कितना वाटर है, इट इज आपने ये कैपेसिटी मेरे को दी गई थी कितनी, 250 किलो लीटर, इसको आप 9.81 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये सीधे सीधे 2452.5 किलो न्यूटन वाटर हमको दे देगा, ठीक है। कि जो capacity of the tank into unit weight से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो वहाँ से वेट ऑफ वाटर मिल जाएगा टैंक के अंदर, ठीक है। साथ में दोस्तों वेट ऑफ हेमिस्फेरिकल बॉटम, ये जो हेमिस्फेरिकल बॉटम है इसका वेट भी मेरे को निकालना है, तो इसके लिए आप 2 pi R square T into rho कर देंगे, ठीक है, that is 2 pi R square, pi R square तो इसका एरिया हो जाता है, फिर उसकी थिकनेस जो है थिकनेस से मल्टीप्लाई किए और साथ में इसको दोस्तों अगर हम डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ से सीधे सीधे हमको वेट मिल जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं डेंसिटी बराबर मास अपॉन वॉल्यूम होता है या फिर वेट अपॉन वॉल्यूम होता है, ठीक है। तो यहाँ से जैसे 2 पाई आर की जगह आप डी बाई टू रखेंगे, स्क्वायर कर देंगे, थिकनेस टी की वैल्यू पुट करेंगे, रो की वैल्यू पुट करेंगे। जो स्टील रहता है, स्टील की डेंसिटी कितनी होती है, 78.5 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब होता है ये, ठीक है, ये आपको मालूम होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करेंगे वैल्यूज पुट करेंगे, है ना, तो यहाँ से आपको डब्ल्यू टू की वैल्यू मिल जाएगी कुछ 31.74 किलो न्यूटन। क्लियर हुई ये बात?
अब दोस्तों ऐसे ही आपको डब्ल्यू थ्री कैलकुलेट कर लेना। तो डब्ल्यू थ्री क्या होता है दोस्तों, ten percent weight for overlap and rivets. जो ओवरलैपिंग हुई है, मानो कि जब आपने इन, ये हमारा क्या था, सिलेंड्रिकल शेल था, इस सिलेंड्रिकल शेल को जब आपने किया, ज्वाइन किए होंगे तो यहाँ पर ये ओवरलैपिंग कर रही होगी आपने दो प्लेट्स के बीच में, तो ये ओवरलैपिंग और ये रिवेट है, इनके वेट के चक्कर में हम लोग टेन परसेंट वेट यहाँ पर इंक्रीज कर रहे हैं, ठीक है ना। तो डब्ल्यू थ्री क्या आ जाएगा, ये टेन परसेंट रहेगा हमारा किसका, three point one seven kilo newton का, it is almost three point two kilo newton, इसको आप अज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। टोटल वेट आप यहाँ से निकाल सकते हैं W one plus W two plus W three, सबकी वैल्यू यहाँ पर पुट करके टोटल वेट आप निकालेंगे two four eight seven point four kilo newton, four four kilo newton, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर ये चीज आ गई। अब क्या होगा, अगर आप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से अगर मैं आपको एक बात बोलूं यहाँ पर, hence load transferred per metre length of circumference at the junction of cylindrical and hemispherical shell, मतलब कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपका एक तो हेमिस्फेरिकल है नीचे वाला और ये सिलेंड्रिकल है, तो यहाँ पर जो टोटल वेट आ रहा होगा, अब ये लोड किस तरह से ट्रांसफर हो रहा होगा, ये पूरी की पूरी सरकमफेरेंस है, इस पर से लोड ट्रांसफर हो रहा होगा, तो और ये डायमीटर डी है, तो ये पूरी सरकमफेरेंस की लेंथ कितनी है मेरी, पाई डी है, ठीक है। तो मैं सीधे सीधे अगर बोलूँ लोड ट्रांसफर एल टी से डिनोट करता हूँ, तो total weight upon pi D अगर मैं कर देता हूँ तो टोटल वेट मेरा इतना आया था जो कि हम लोग कैलकुलेट किए अभी जस्ट थोड़ी देर पहले। ये देखो टोटल वेट आपने यहाँ पर कैलकुलेट किए, उसको अगर पाई डी से मैं डिवाइड कर दूंगा तो मुझे यहाँ पर न्यूटन पर एम एम के अंदर लोड ट्रांसफर मिल जाएगा। क्लियर है? मतलब सीधी सिंपल सी भाषा में ये लोड ट्रांसफर मेरा आ गया है। आगे हम बात कर सकते हैं क्या कि using 16 M M diameter rivet and providing double riveted joint. आपको क्या प्रोवाइड करना है, डबल रिवेटेड जॉइंट। अभी तक हम लोग सिंगल रिवेटेड जॉइंट प्रोवाइड करा रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर पिच की वैल्यू क्या आ जाएगी दोस्तों, पिच आ जाएगा हमारा two into R V upon L T, that is load transfer. तो यहाँ से टू इंटू आर वी हमने निकाला, लोड ट्रांसफर की वैल्यू यहाँ से ये कैलकुलेट की, इसको पुट करेंगे तो यहाँ से पिच की वैल्यू आपको इतनी मिल जाएगी, कितनी, three one eight point three seven. लेकिन दोस्तों IS code हमको बोलता है कि according to Indian standard code eight hundred nineteen ninety four pitch जो रहेगी आपकी ट्वेल्व टी से ज्यादा नहीं रहनी चाहिए for double riveted bolted, double riveted joint. क्या बोला, डबल रिवेटेड जॉइंट के लिए, जॉइंट के लिए ये ट्वेल्व टी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। हेंस हम क्या कह सकते हैं, hence provide rivet of 16 mm diameter at a pitch of 12 into six M M centre to centre distance to connect the cylindrical and hemispherical portion. समझ आया? तो सीधे सीधे आपको क्या कह देना है यहां से कि जो आपने 72 आ जाएगा कि जब आप आपका हेमिस्फेरिकल बॉटम है और सिलेंड्रिकल बॉटम है, जब आप इनको कनेक्ट करेंगे तो इनके बीच में जो रिवेट रहेंगे, इन रिवेट के बीच की जो दूरी है दोस्तों आपको 72 mm तक रखनी है, इससे ज्यादा आप नहीं रख सकते according to Indian standard code. Clear है? सो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि ये हमारा क्वेश्चन जो था वो कंप्लीट हो गया है। किस टाइप से हमने पूरी की पूरी डिजाइनिंग को की है, मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। दोस्तों एक बार कंक्लूड करता हूँ मैं कि आज की वीडियो में हमने क्या बात करी। सबसे पहले हमने क्वेश्चन देखा था, क्वेश्चन ने हमको बताया था कि किस टाइप से आप, आपको एक टैंक डिजाइन करना है जिसकी कैपेसिटी दी थी। फिर हमने दोस्तों बात करी कि ये सारी स्टेप्स आपको यूज़ करनी होगी जब आप टैंक डिजाइन करेंगे। देन हमने सारी स्टेप्स को <coughs> सॉरी बिल्कुल बारीकी से समझा और किस तरह से कैलकुलेशन किया वो मैं आपको बताया हूँ। और ऐसे करते करते हमने पूरे टैंक को डिज़ाइन किया है। दोस्तों आने वाली वीडियोस के अंदर और भी कुछ हम लोग, अ, अलग-अलग टाइप के टैंक डिज़ाइन करेंगे, तो आप लोग उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.